प्रेज the Lord. सबको मेरी तरफ से सलाम, जय मसीह की। मैं SHAMEY HANSYouTubeUlfat Church Pakistan से आप सब तक एक बहुत ही ख़ास बात पहुंचाने के लिए जा रहा हूं और ये मेरा आज का विषय जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और मुझे सुनने वाले सभी परमेश्वर के लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, जितनी भी क्रिश्चियन कम्युनिटी और भी लोग मुझे सुन रहे हैं, मैं आप सबको कहना चाहता हूं कि मेरी इस वीडियो को आप काइंडली पाकिस्तानी क्रिश्चियन कम्युनिटी तक, इंडियन क्रिश्चियन कम्युनिटी तक और मुस्लिम कम्युनिटी तक ज़रूर पहुंचाया जाए। और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मिस्टर इमरान खान साहब, उन तक मेरी इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाया जाए। मैं इंडिया से बैठकर ये वीडियो बना रहा हूं और इन दिनों में एक बहुत ही बड़ा मसला चल रहा है पाकिस्तान में। एक छोटी बेटी 13 साल की जिसका नाम है आरज़ू रज़ा, उसको पहले अगवा किया जाता है, उसके बाद 44 ईयर ओल्ड मुस्लिम व्यक्ति उस बेटी को निकाह के लिए फोर्स करता है, कन्वर्जन के लिए फोर्स करता है, उसको क्रिश्चियन से इस्लामिक बनाया जाता है और उसके बाद उसके साथ वो शादी करता है। सो, मैं जब इस बात को देखता हूँ और मैंने जब इस न्यूज़ को सुना तो मुझे बहुत ज़्यादा दुख लगा, मुझे बहुत ज़्यादा हर्ट हुआ। काफ़ी टाइम से मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया था, लेकिन जब इस न्यूज़ को मैंने देखा, मैंने सुना तो मेरा सच में, सच बोल रहा हूँ, मेरे, मेरे दिल को बहुत ज़्यादा दुख हुआ कि एक 13 साल की बच्ची, आप सोचिए 13 साल की बच्ची के अंदर ना तो इमोशंस होंगे, ना फीलिंग्स होगी, ना कोई ऐसी कोई फिजिकली इंटीमेसी सी कोई बात होगी। लेकिन एक इंसान जो 44 साल का है, कितनी घटिया थिंकिंग है। मैं मुस्लिम कम्युनिटी को बहुत प्यार करता हूँ, मैं इस्लाम को बुरा नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मैं आपके कानून को इसलिए आज बुरा कह रहा हूँ क्योंकि किसने अलाउ कर दिया कि एक 44 साल का आदमी एक छोटी 13 साल की बच्ची के साथ शादी करे, और जिन्होंने करवाई है, जिन्होंने उसको सर्टिफाइड किया है, वो किस तरह के जाहिल लोग होंगे, वो किस तरह के लोग होंगे जिन्होंने अलाउ कर दिया, ये कानून पास कर दिया कि हाँ जी हाँ जी आ जाओ आप शादी कर लो। ये आज की बात नहीं है, बहुत पहले से क्रिश्चियंस के ऊपर प्रोसिक्यूशन हो रहा है, क्रिश्चियन लड़कियों को उठा के उनका रेप किया जा रहा है। एक 44 साल के आदमी ने एक छोटी बच्ची 13 साल की बच्ची के साथ शादी की। सो आप सब लोग खड़े हो, जितने भी क्रिश्चियन अवाम मुझे इंडिया और पाकिस्तान से सुन रही है, जब कभी ऐसे मसले होते हैं तो एक मुठ एक जान हो जाए। मैं आप सबको यही कहना चाहता हूँ। और मैं इमरान खान साहब से, पूरी ग-, पाकिस्तान गवर्नमेंट से ये अपील करता हूँ, इंडिया से मैं इस चीज़ को कहना चाहता हूँ कि जल्दी से जल्दी बच्ची आरज़ू रज़ा को उसकी माँ के पास, उसके पेरेंट्स के पास पहुँचाया जाए। मैंने देखा उसकी माँ रो रही है, वो बहुत ज़्यादा परेशान है, उनके साथ जो लोग कुछ वीडियोस बना रहे हैं वो भी बहुत परेशान हैं। तो आप सब जितनी भी पाकिस्तानी क्रिश्चियन अवाम है, सब उनके साथ खड़े हों। आज इस बेटी के साथ हुआ है, कल औरों के साथ भी होगा। मेरी इस बात को याद रखना, यदि आप आज कुछ नहीं करेंगे तो कल कुछ नहीं कर पाएंगे। खड़े होने का वक्त है, डट के आप सबको इन चीज़ों को सरकार के सामने लाने का वक्त है। हम आपके साथ हैं, हमारी मिनिस्ट्रीज़ आपके साथ हैं, हम हमेशा जहाँ कहीं भी आप हमें बुलाएं हम आने के लिए तैयार हैं। लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इन मसलों को आप सुलझाएं, इनको दबने ना दें। और जितने लोग इन गंदे कामों को अंजाम दे रहे हैं, अगर वो भी मेरी आवाज़ को सुन रहे हैं तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, सुधर जाओ, मसीहों का विरोध करना बंद कर दो। खुदा की लाठी में, परमेश्वर की लाठी में आवाज़ नहीं होती है। मैं खड़ा होता हूं पूरी क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ और मैं अपनी आवाज़ को इसलिए आज आप सब तक पहुंचा रहा हूं कि पूरी दुनिया सुने कि सचमुच में हमारे क्रिश्चियन किन सिचुएशंस में से, किन हालातों में से गुजर रहे हैं। और मैं आप सबको ये कहना चाहता हूं, आरज़ू रज़ा के घर पे जाएं, जितनी भी क्रिश्चियन कम्युनिटी, क्रिश्चियन अवाम मुझे सुन रही है, मैं बड़ी मिनिस्ट्रियों से ये रिक्वेस्ट करता हूँ जो पाकिस्तान में अभी परमेश्वर के काम को अंजाम दे रहे हैं, उस बच्ची के घर पे जाया जाए, उनको हौसला दिया जाए और उस बच्ची को उसके पेरेंट्स के पास वापस लाया जाए। और जिस व्यक्ति ने ये गंदा काम किया है उसको सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए। और इंडिया से हम आपके साथ हैं, हम इस चीज़ को कंडेम करते हैं। अगर वक्त आने पर ज़रूरत पड़ी तो हम प्रोटेस्ट भी करेंगे। मैं जल्दी से जल्दी पाकिस्तानी अवाम से और प्राइम मिनिस्टर साहब से ये रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस मसले पर ध्यान दें और इसको जल्दी से जल्दी हल करें, ताकि सब मसीही लोग जिस तरह से आपकी इज्जत करते हैं वो बरकरार रहे। परमेश्वर आपके साथ हो। मेरी तरफ से सबको जय मसीह की।